हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। मैं आपकी दोस्त अर्चना। आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूँ तन्दूरी चाउमीन की रेसिपी। स्मोकी फ्लेवर वाली, मैरिनेशन और तंदूरी मसाले वाली तन्दूरी चाउमीन। मैं Tandoori Momos और Tandoori Chilli Potato की रेसिपी भी आप लोगों के साथ पहले शेयर कर चुकी हूँ। अगर आपको तंदूरी फ्लेवर वाला खाना पसंद है तो ये Chowmin तो आपको बहुत अमेजिंग लगने वाली है। तो बिना देर करे शुरू करें इसकी रेसिपी। सबसे पहले हमने पानी को बॉयल होने के लिए रखा है, उसमें डालते हैं थोड़ा सा नमक और साथ में डालेंगे Oil. और जब पानी में उबाल आना शुरू हो जाता है उस स्टेज पे हम इसमें डालेंगे अपने Noodles. आप इसमें Noodles कोई भी ले सकते हैं, जो भी आपके पास अवेलेबल है आप वो ले लीजिए और बस इनको अच्छे से डिप कर दीजिए पानी में और बीच-बीच में एक दो बार हिला भी दीजिए जिससे कि नीचे लगे ना। ये देखिए हमारे Noodles हैं सॉफ्ट हो गए, कुछ ही मिनटों में बहुत जल्दी बढ़िया तैयार हो जाते हैं। ये चेक कर लेते हैं, बस ये देखिए एकदम परफेक्ट। गैस कर देते हैं बंद और इनको हम तुरंत छान कर ठंडे पानी से धो लेंगे जिससे इनका सारा स्टार्च भी निकल जाएगा। तो हमारे Noodles तो तैयार हो गए हैं, तो अब तैयारी कर लेते हैं Marination की। तो उसके लिए एक बड़ा बाउल लेते हैं, उसमें डालेंगे हम आधी कटोरी Dahi और अब इस Dahi में डालेंगे थोड़ा सा नमक स्वाद अनुसार और साथ में लिए मैंने देगी मिर्च। और अब डाल रही हूँ मैं इसमें Tandoori Masala। ये मेरा घर का बनाया हुआ है, अगर आप चाहें तो मेरे Tandoori Momos वाली रेसिपी में देख सकते हैं। बिल्कुल वही रेसिपी बहुत आसानी से घर में बन जाता है। थोड़ा सा मैंने जिंजर garlic पेस्ट डाल दिया है और अब इसमें डाल रही हूँ थोड़ा सा Besan। मगर Besan पहले ड्राई रोस्ट कर लें, उसके बाद डालें जिससे कच्चापन निकल जाए। और साथ में सरसों का तेल। अब इन सब चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे, बिल्कुल भी लम्स नहीं रहने चाहिए। और हमारा Marination बिल्कुल तैयार है बनके। अब चलते हैं tandoori Chowmein बनाने के प्रोसेस पे। तो लेते हैं एक पैन, इसमें डालेंगे थोड़ा सा Oil और अब इसमें डालेंगे थोड़ा सा garlic. अगर आप garlic नहीं खाते तो इसे स्किप भी कर सकते हैं, आपकी Chowmin बहुत tasty बनने वाली है। अब डालेंगे इसमें थोड़ी सी प्याज और साथ में ले लेंगे थोड़ी सी capsicum और थोड़ी सी कैबेज। इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। सब्जियों को तेज़ गैस पे एक दो मिनट तक भूनना है, इनको ओवर कुक नहीं करना है क्योंकि क्रंची सब्जी अच्छी लगती हैं। और अब इसमें जाएगा हमारा Marination। तो जो हमने Marination बनाया था वही हम इसमें डाल रहे हैं। तो करीब चार पाँच चम्मच भर के बड़े आप इसमें डाल दें। थोड़ा सा नमक ले लें स्वाद अनुसार और हमारा जो मसाला है वो है Tandoori Masala, वो ज़रूर इसमें डालिएगा। अब इन सबको मिक्स कर लेते हैं। मुझे ग्रेवी थोड़ी सी कम लग रही है तो इसमें थोड़ा सा मैं Marination और डाल देती हूँ जिससे थोड़ा सा ग्रेवी अच्छी सी नज़र आए। आप लोग भी अपने टेस्ट के हिसाब से थोड़ी सी कम ज़्यादा कर सकते हैं, मगर ग्रेवी में ही तो सारा मज़ा होता है। और अब डालेंगे इसमें थोड़ा सा vinegar, बहुत थोड़ा सा लीजिएगा, इसमें ओवर मत डाल दीजिएगा वरना टेस्ट ख़राब भी हो जाएगा। तो इसको हम डालने के बाद अच्छे से मिक्स कर लेते हैं और हमारी देखिए ग्रेवी तो तैयार हो चुकी है tandoori Chowmein की। अब जो हमारे Noodles भी रेडी थे वो इसमें डाल देते हैं और अब इन Noodles को ग्रेवी के साथ अच्छे से कोट कर लेते हैं। बिल्कुल अच्छे से हमें कोट करना है जिससे कि फ्लेवर बिल्कुल एक एक Noodles में पहुंच जाए इसका। ये देखिए कितने बढ़िया, कितने अमेजिंग लग रहे हैं, बहुत बढ़िया इनकी खुशबू अभी से आने लगी है। अब इस स्टेज पे मैं इसमें डाल रही हूँ थोड़ा सा Butter।
ऊपर से इस तरीके से जब लास्ट में इसमें बटर डालते हैं तो इसका फ्लेवर इसमें बहुत बढ़िया आता है। और अब बारी है हमारा धुआँ देने की। तो बीच में जगह बना के यहाँ पे रखेंगे कटोरी और उसमें डालेंगे बिल्कुल तेज़ गरम कोयला। और अब इसके ऊपर डाल रही थोड़ा सा पिघला हुआ बटर। ये देखिए, अब आया ना मज़ा। और अब अपनी चाउमीन को थोड़ी देर के लिए इस धुएँ के साथ ऐसे ही छोड़ देंगे, जिससे कि हमारी चाउमीन में तंदूरी के साथ साथ स्मोकी फ्लेवर भी आ जाए। ये देखिए, अब इसको हटा लेते हैं और अब इसके ऊपर डालेंगे थोड़ा सा नींबू का रस। है ना, बिल्कुल डिफरेंट चीज़ सारी, बिल्कुल अलग रेसिपी है, मगर बहुत ही अमेजिंग रेसिपी है। हमारी जो है चाउमीन बनके बिल्कुल तैयार है। इसको सर्व करेंगे बिल्कुल गर्मा गर्म tandoori chowmein with butter.
Tandoori recipe थोड़ी सी डिफरेंट होती है, मगर अमेजिंग होती हैं। अगर आपको भी तंदूरी खाना पसंद है या स्मोकी फ्लेवर वाला खाना पसंद है तो एक बार इस रेसिपी से इसे ज़रूर बनाएँ, खाएँ और अपने अनुभव मेरे साथ ज़रूर शेयर करें। धन्यवाद।